नमस्कार, आप देख रहे हैं SBT News. पेश है आठ अक्टूबर शनिवार सुबह सवा आठ बजे राजस्थान की बड़ी खबरें। All Rajasthan resident doctors association की पूर्व में चली आ रही आठ सूत्री मांगों को लेकर शनिवार से अजमेर में रेजिडेंट डॉक्टर्स द्वारा दो घंटे का कार्य बहिष्कार कर प्रदर्शन किया जाएगा। इसे लेकर अजमेर रेजिडेंट डॉक्टर्स एसोसिएशन ने अपनी तैयारियाँ पूरी कर ली है। अजमेर रेजिडेंट डॉक्टर एसोसिएशन के अध्यक्ष अभिषेक बेंधा ने बताया कि लंबे समय से रेजिडेंट डॉक्टर्स अपनी मांगों के प्रति प्रशासन को अवगत करवा रहा है, लेकिन पिछले एक साल से उन्हें आश्वासन देकर भरोसे में रखा गया है, जिसके कारण रेजिडेंट डॉक्टर्स एसोसिएशन में काफी आक्रोश है। जयपुर में प्रशासन शहरों के संग अभियान में लोगों को पट्टे मिले, इसके लिए सरकार तमाम सहूलियत दे रही है, लेकिन अधिकारी मिलीभगत कर पट्टे अटकाने में लगे हैं। जेडीए जोन नौ की श्री नरसिंह आर्केड आवासीय योजना के भूखंडधारी शिविर लगवाने के लिए जेडीए में चक्कर लगा रही हैं। शिविर लगाने के बजाय नगरीय विकास विभाग के अधिकारियों ने योजना पर ही सवाल खड़े कर दिए और नगरीय विकास मंत्री शांति धारीवाल ने नगरीय विकास विभाग के विधि सलाहकार महावीर प्रसाद स्वामी की रिपोर्ट के आधार पर योजना को धारा नब्बे ए के तहत कार्यवाही करने का सुझाव दिया। इस पर कॉलोनी के लोगों ने आपत्ति जताई और मंत्री से मिले। मंत्री ने आश्वस्त किया है कि इस मामले का दिखवाकर पट्टे जारी करवाए जाएं। राजधानी जयपुर के अजमेरी गेट पर युवती के डांस का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। वीडियो में युवती तीन अलग अलग गानों पर डांस करती नजर आ रही है। चलते ट्रैफिक के बीच में डांस का ये वीडियो सोशल मीडिया पर काफी पसंद भी किया जा रहा है। सोशल मीडिया पर ये वीडियो इन्फ्लुएंसर खुशी शर्मा ने डाले हैं। खुशी के सोशल मीडिया पर एक लाख ग्यारह हजार फॉलोअर हैं। वीडियो को अब दो लाख से अधिक लोग देख चुके हैं। 250 करोड़ रुपए के भारत जोड़ो मार्ग के शुरू होने के दूसरे ही दिन बड़ी लापरवाही सामने आई। इस मार्ग पर सवेरे उस समय हादसा होते होते बच गया जब अंबेडकर सर्किल की ओर से आ रहा एक लोडिंग वाहन इस एलिवेटेड पर चढ़ने के दौरान वहां पर लगी करीब 400 किलो वजनी गार्डर से जा टकराया। तेज आवाज से गार्डर टूटकर पीछे आ रहे बाइक सवार दो युवकों के पास गिर गया। गनीमत ये रही कि किसी तरह की जनहानि नहीं हुई। इस दौरान ट्रैफिक को करीब एक घंटे तक के लिए बंद कर दिया गया। उपनेता प्रतिपक्ष राजेंद्र राठौड़ ने इन्वेस्ट राजस्थान समिट को लेकर कहा कि सरकारी धन से लोक लुभावने विज्ञापन जारी करके बड़े बड़े लोगों को बुलाकर कांग्रेस सरकार इन्वेस्ट राजस्थान समिट आयोजित कर रही है। इसका नतीजा ढाक के तीन पात ही साबित होगा। सीएम राजस्थान में 10 लाख करोड़ से ज्यादा के निवेश का दावा तो खूब कर रहे हैं, लेकिन क्रियान्वयन के समय धरातल पर 90 प्रतिशत निवेश भी नहीं आएगा, क्योंकि आज सरकार खुद अनिश्चितता के दौर से गुजर रही है। आपाधापी के इस प्रकार के वातावरण में निवेश की संभावना भी क्षीण हो जाती है। राठौड़ ने कहा कि राजस्थान में अफसरशाही और लाल फीताशाही चल रही है।
राजस्थान के सभी सरकारी कॉलेजों में पीजी पूर्वार्ध ईयर में प्रवेश के लिए ऑनलाइन आवेदन करने वाले स्टूडेंट्स अब 27 अक्टूबर तक आवेदन कर सकेंगे। college शिक्षा आयुक्तालय ने इस संबंध में निर्देश जारी कर दिए हैं। पहले ये तिथि 6 अक्टूबर थी। इन कॉलेजों में law college, Rajasthan school of arts और संगीत संस्थान शामिल नहीं हैं। राजस्थान के नर्सिंग शिक्षण संस्थानों को इंडियन नर्सिंग काउंसिल से उपयुक्तता मिलने या नहीं मिलने को लेकर केंद्र व राज्य सरकार के बीच चल रहा विवाद अब भी दूर नहीं हुआ है। आईएनसी ने शैक्षणिक सत्र 2022-23 के नर्सिंग संस्थानों की सूची वेबसाइट पर जारी की है, जिसमें अन्य राज्यों के नर्सिंग संस्थानों के नाम हैं, लेकिन राजस्थान के कई नर्सिंग संस्थानों के नाम नहीं हैं। इससे राज्य के 200 नर्सिंग संस्थानों के करीब 12,000 नर्सिंग छात्र छात्राओं के भविष्य पर संकट की आशंका है। पूर्व मुख्यमंत्री vasundhararaje कल रविवार सुबह bikaner आएंगी। राज्य के ऑफिस से जारी कार्यक्रम के मुताबिक वे रविवार और सोमवार दो दिन bikaner में रहेंगी। वहीं इस कार्यक्रम में जूनागढ़ के सामने किसी आम सभा की जानकारी नहीं दी गई है। उधर सांसद और केंद्रीय राज्य मंत्री अर्जुन राम मेघवाल के पुत्र रवि शेखर मेघवाल ने सोशल मीडिया पर इस कार्यक्रम को पूरी तरह से व्यक्तिगत बताया है। vasundhararaje रविवार सुबह पौने दस बजे जयपुर से हेलीकॉप्टर से रवाना होंगी और 11 बजे देशनोक पहुंचेंगी। वहां करणी माता के मंदिर में पूजा अर्चना के बाद 1 बजे मुकाम पहुंचेंगी। वहां भी दर्शन और पूजा अर्चना करके bikaner शहर के लिए रवाना होंगी। मेहरानगढ़ म्यूजियम ट्रस्ट व जयपुर विरासत फाउंडेशन की साझा मेजबानी में जोधपुर में चल रहे लोक संगीत और कलाकारों को समर्पित राजस्थान इंटरनेशनल फोक फेस्टिवल के दूसरे दिन लोक कला पर जोर रहा। पांच दिवसीय रिफ के दूसरे दिन जसवंत थड़ा में भजनों की बयार बही। वहीं मेहरानगढ़ में लोक कलाओं का प्रदर्शन हुआ। यहाँ कलाकारों के पारंपरिक लोक नृत्य पर दर्शक और श्रोता झूमने पर मजबूर हो गए। इस दौरान पूर्व नरेश गज सिंह व हेमलता राजे ने भी वहां पहुंचकर लोक कलाकारों का हौसला बढ़ाया। bikaner शहर की 14 कच्ची बस्तियों में रहने वाले सैकड़ों परिवारों को दीपावली तक उनके घर का पट्टा मिल सकता है। नगर विकास न्यास की शुक्रवार को हुई बैठक में इन कच्ची बस्तियों को डीनोटिफाइड कर दिया गया। ऐसे में अब न्यास इनके आवासीय पट्टे दे सकेगा। नगर विकास न्यास चेयरमैन और जिला कलेक्टर भगवती प्रसाद कलाल की अध्यक्षता में शुक्रवार को हुई ट्रस्ट की बैठक में 14 कच्ची बस्तियों को डीनोटिफाइड के प्रस्ताव का अनुमोदन हुआ। राजस्थान पर्यटन विभाग तथा जोधपुर जिला प्रशासन की ओर से दो दिवसीय मारवाड़ उत्सव शनिवार से होगा। जिला कलेक्टर हिमांशु गुप्ता ने आयोजन को लेकर की गई तैयारियों की समीक्षा कर सभी कार्यक्रमों को बेहतर ढंग से संपादित करने के निर्देश दिए। चूरू में बाल वैज्ञानिकों की प्रतिभाओं को तराशने के लिए उन्हें उपयुक्त मंच प्रदान करने के उद्देश्य से शुरू की गई इंस्पायर अवार्ड स्कॉलरशिप योजना को लेकर होनहार विद्यार्थियों में कम उत्साह नजर आ रहा है। जिले में कई प्रतिभाएं ऐसी रही है जिसके कारण चूरू का नाम राष्ट्रीय स्तर पर हुआ है, लेकिन इस बार की बात करें तो नहीं के बराबर आवेदन किए गए। हालात ये है कि गत वर्ष की तुलना में अब तक इस बार करीब 40% ही आवेदन प्राप्त हुए हैं।
उत्तर पश्चिम रेलवे ने पहली बार कई ऐसे उत्पादों का लदान शुरू किया है, जिससे न केवल रेलवे की इनकम बढ़ रही है, बल्कि व्यापारियों का माल तत्काल एक जगह से दूसरी जगह पर पहुँच रहा है। ये पहला मौका है जब रेलवे ने इंडस्ट्रियल वाटर, पुट्टी, प्याज, किन्नू और चाइना क्ले आदि का लदान शुरू किया है। साथ ही बिजनेस डेवलपमेंट यूनिट के प्रयासों से पाँच नए गुड्स शेड भी एनडब्ल्यूआर पर खोले गए हैं। इनमें ईसरदा, परबतसर सिटी, सरूपसर, जामसर और बिलाड़ा शामिल हैं। राजस्थान के स्टेट टोल नाकों पर वाहन चालकों से 400 बराबर वसूला जा रहा है, लेकिन कुछ टोल सुरक्षा की दृष्टि से सड़क बनाने के मानकों पर खरे नहीं उतर रहे हैं। मोटर वाहन अधिनियम एक सौ अठानवे के तहत उप परिवहन निरीक्षक रॉबिन सिंह ने गुरुवार को राजमार्ग सैंतीस खंडेला श्री माधोपुर व रिंगस पर रलावता टोल संचालक के खिलाफ चालान बनाकर एक लाख रुपए का जुर्माना लगाया है। निरीक्षण के दौरान टोल सड़क के दोनों छोर पर सफेद लाइन, घुमाव पर साइन बोर्ड और रात्रि रोड रिफ्लेक्टर एवं कैट आई नहीं पाई गई। जैसलमेर में दो वर्ष बाद विदेशी पर्यटकों की आवक पूरी तरह से बंद रही। इस, इस वर्ष शिशिर ऋतु की शुरुआत के साथ सात समुद्र पार से विदेशी पर्यटकों की आवक शुरू हो चुकी है। ऐसे में पर्यटन व्यवसाय से जुड़े लोग अच्छी सीजन की आस लगा रहे हैं। लगातार दो वर्ष तक विदेशी पर्यटकों की आवक पूरी तरह से बंद रही। विशेष रूप से पश्चिमी राजस्थान के सरहदी जिले में पर्यटकों की आवक पूरी तरह से बाधित होने के कारण पर्यटन व्यवसाय ठप हो गया। दो वर्ष बाद विदेशों से हवाई सेवाएं पुनः शुरू हो गई हैं। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।